दुनिया गुदरत का एक रीश्म कोका है एक ऐसा क्यूख्वसूरत करिश्म को कि रखेता है। जाता है मजबूर की ऐसा भला कैसे हो सकता है और आज हम आपके सामने साजा करने जा रहे हैं एक ऐसा ही किस्ता जो आपको हैरत में डाउ सकता है आज हम आपको ब्रिटेन में हुए कैसे ही वाके के बारे में बताने जा रहे हैं जहां एक बच्चा लिंकन फ्रीमैं अपने आधा चहरा बच्मन से ही खराब था माबाप को लगा वक्त जाते जाते शार निशान भी चला जाएगा लेकिन ऐसा ना होकर ये निशान थोड़ी सी जगाते शुरू हुआ आधे चहरे पर फैल सुका था और साथ ही अभी गहरा लाल निशान बेहाद अजीब भी दिख रहा फैसला लिया गया कि लिंकन के दिमाग के एक तरफ का हिस्ता निकालना बड़ेगा अगर ऐसा नहीं किया गया तो लिंकन को आगे जाके बहुत मुसीबतों का सामना करना पर सकता है और यहां तक कि उस बच्चे को ब्रें हैंबरिज भी हो सकता है लिंकन की मां किम रेड़कलिफ का कहना था कि जब लिंकन की इस बिमारी का पता चला तो वो तूट ही गई थी और साथी ओपरेशन की बाद ने तो किम को जगजोर कर रख दिया था क्योंकि डॉक्टर्स का कहना था कि इस operation के बाद ना तो लिंकन बोल पाएगा और ना ही कभी अपनी जिंदगी में चल पाएगा बता दें कि इस बिमारी का पता लगने के बाद बृटेन के ही एक अस्पताल में लिंकन को पहले एक साल तक एक्जामिन किया गया और फिर तेरवे महीने में लिंकन का operation किया गया जो आट घंती तक चला लेकिन जब operation के बाद के परिणाम डॉक्टर्स के सामने आये तो सभी डॉक्टर्स हैरत में पढ़ गए थे क्योंकि आधा दिमाग मिकाल लेने के बावजूर भी लिंकन पूरी तरह सिस्वस्थ था वो बोल पा रहा था और चल भी पा रहा था और अब केम यानी के लिंकन की माइस बात को किसी बड़ी करिश में से कम नहीं आक रही है साथ ही अब धीरे धीरे उसके चेहरे से वो निशान भी हट रहा है और अब दौरा पढ़ने चैसी कोई बीमारी लिंकन को नहीं है इसी तरह के देश वर्दुनी से जुड़ी तमाम अजीबों करीब खबरे जानने के लिए सब्स्क्राइब करिए हमारा चैनल टौप नूज जिस्ट फर यू टौप नूज से आस था की रिपोट